नमस्कार प्यारे साथियों, एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। तो जैसे कि असिस्टेंट लाइनमैन एलम एलम की जो वैकेंसी है, इसके अंदर क्या है, जो भी सीटर गैंग थी उन पर काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की कार्रवाई हुई है। और ये एक और आप न्यूज़ देख सकते हो, इनके ऊपर जो कार्रवाई हुई है इसके बारे में। यहाँ पर आप देखिए, असली और नकली अभ्यर्थी के बीच की भूमिका निभाने वाले दो दलालों को, ठीक है, दो दलालों को इन्होंने क्या है, रिमांड पर भेज दिया है। यहाँ पर आप देखिए पूरा मामला क्या है। मामले में पूछताछ के लिए पुलिस ने दोनों आरोपियों को कोर्ट से रिमांड कर लिया, ठीक है ना, रिमांड पर ले लिया। तो कोर्ट से इन्होंने क्या है, रिमांड की इन्होंने क्या है अपील लगाई है। तो इसमें देखिए क्या कुछ दिया हुआ है। बिजली विभाग की एलम भर्ती मामले में एसआईटी ने असली और नकली अभ्यर्थी के बीच दलाल की भूमिका निभाने वाले दो लोगों को काबू कर लिया। यानी ये लोग जो है वो असली और नकली के बीच दोनों क्या है कार्रवाई कर रहे थे। तो एसआईटी ने दोनों आरोपियों को अधिक पूछताछ के लिए कोर्ट से एक दिन के रिमांड पर लिया है। पुलिस ने दोनों आरोपियों की पहचान कुलदीप सिंह पुत्र चेतराम निवासी गांव नेहला नेला का, ठीक है, नेला फतेहाबाद, और रामफल पुत्र चंद्र चंद्र जो है वो निवासी बिठमुड़ा हिसार के रूप में। तो बिठमुड़ा का निवासी आप सभी ने ये पहले सुन रखी है रामफल के बारे में तो। और ये एक और नाम यहाँ पर सामने आया है, आप सभी देख सकते हो, जो कुलदीप सिंह जो है वो पुत्र चेतराम निवासी नेला के हैं ये, ठीक है। इन्होंने क्या है, जो एलम के अंदर जो एग्जाम हुआ था उसमें बिचौलिए की कार्रवाई की है। बिचौलिया आप समझते होंगे कि जिस बच्चे ने एग्ज़ाम दिया है, ठीक है ना, उससे और जो एग्ज़ाम देना दे, जो सीटर बैठा था उससे दोनों के बीच में बातचीत इन्होंने करवाई है, ठीक है। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। देखिए आगे और बात देखते हैं। एलम भर्ती के लिए दस्तावेज की वेरिफिकेशन का काम चल रहा है, ठीक है ना, चल रहा है। जहाँ संजय उर्फ, यहाँ क्या दे रखा है, संजय उर्फ तिवारी पुत्र सतवीर सिंह निवासी बोबुआ बरवाला हिसार के जो है वो, इन्होंने क्या है, बार बार फिंगरप्रिंट मिलान करने पर भी मैच नहीं हो रहे थे। पूछताछ करने पर उस युवक ने बताया कि उसने एलम पद पर अपनी परीक्षा किसी अन्य युवक से दिलवाई थी, जिसे लेकर पुलिस ने फरवरी से मामला दर्ज कर लिया है। अब एसआईटी ने इस मामले में दलाल की भूमिका निभाने वाले दो आरोपियों को काबू कर किया है। एसपी विजय कुमार ने बताया कि पुलिस व अन्य विभागों में भर्ती प्रक्रिया में जालसाजी को लेकर अभी तक आठ केस दर्ज किए गए हैं। इसमें पुलिस के कुल तिरालीस आरोपियों को गिरफ्तार कर चुकी है। मामले से जुड़े अन्य आरोपियों को लेकर लगातार छापामारी की जा रही है। तो ये न्यूज़ आप देख सकते हो, जो कि हरियाणा लाइनमैन के अंदर जो भी अभ्यर्थी सीटर गैंग से डर रहे थे भी सीटर गैंग पर क्या होगा, तो उन पर क्या है, काफ़ी अच्छी कार्रवाई की है हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से। तो बाकी उम्मीद करते हैं जल्द ही इसका रिजल्ट जारी होगा और मिलते हैं next. Thank you very much.